हालो एवीबल वेल्कम बैक टो प्लीजेस्ट चैनल फ्रिंट्स आज हम लोग याप पर सॉल्व करेंगे क्लास 10 आरे सकत वाल की बुक से न्यू एडिशन एक्सराइज वनी का कोशन नमबर 3 & 4 कोशन नमबर 1 & 2 जो कि आपको प्लेलिस में अवलेबल नहीं है लेकिन वो जो डेफिनेशन है मैंने आपको चप्टर में जियर नमबर क्लास 10 जो सबसे फर्स्ट वीडियो है 56 मिनट की उसमें दोनों चीजे एक्स्पेंड की हुई है वाट इस यूकलीड स्टी विजन लेमा वाट इस फंडमेंटल थ्योरी ऑफ अरिफमाटिक सो यह दोनों चीजे मैंने आपको एक्स्पेंड की हुई है महाँ पर आप महाँ पर दोनों कोशन देख लीजेगा ठीक है आपको कोशन में पूछा भी आपको मैंने बताया हुआ है उसमापर आप देख लीजेगा सो यह इसके जो प्रॉडक्ट्स है वो क्या है तो कितने टाइम से 1 2 3 दाइट मेंस 2 की पावर 3 इंटो 3 कितने टाइम से हैं ची की पावर 2 इंटो 5 so this is your answer means prime factors है prime factors का product है so यह आप से पूछा था express 360 as a product of its prime factor that means here 360 as a product of its prime factors 235 prime factors prime factors वो होते हैं जो सिर्फ खुद से या 1 से डिवाइड होते हैं तो 235 खुद से या 1 से ही डिवाइड होते हैं उसके लावर किसी और से डिवाइड नहीं होते हैं right so यह आपने express कर दिया now question number 4 solve कर लेते हैं now friends question number 4 आपको दिया हुआ है if a and b are two prime numbers then find hcf so आपको दो number कौन से दिये हैं a और b यह दोनों कैसे number है prime number है means यह सिर्फ 1 से या खुद से डिवाइड होते हैं that means अगर हम a का factor करते हैं तो a into 1 आता है and b का factor करते हैं तो b into 1 आता है so आपसे fourth question में दोनों prime number दिये हैं hcf पूछा है and fifth question में lcm पूछा है so guys hcf calculate करते हैं तो हम क्या देखते हैं lowest power देखते हैं क्या देखते हैं lowest so यहाँ पर a की power 1 है यहाँ पर b की power 1 है so a की power अगर हम यहाँ पर 1 है यहाँ पर तो है यह नहीं so जहाँ कुछ नहीं होता वहाँ हमें मालूम है उसकी power 0 होती है and किसी की power 0 तो उसकी value 1 होती है same यहाँ पर b है b की power 1 लेकिर यहाँ नहीं है it means यहाँ कहीं b की power 0 होगा और जिसकी value 1 है right so hcf में हम क्या देखते है lowest power so यहाँ से a की lowest power आ जाएगी a की power 0 a की power 0 lowest power होगी now अगर हम b की बात करते हैं तो b की lowest power क्या होगी 0 होगी into 1 सब में common है now a की power 0 जिसकी power 0 होती है उसकी value 1 होती है same b की power 0 की value 1 and यह 1 that means hcf क्या आ गया guys आपका 1 आ गया right clear है आपको now question number 5 if a b are two prime numbers then find the lcm so यह था आपका answer 4 का solution 4 and यह है आपका solution 5 right guys same a b है और इनके a b के अगर हम factor करते हैं तो क्या आएगा a का factor आपका a into 1 and b का factor b into 1 lcm calculate करना है तो lcm में क्या होता है हमारी highest power hcf में क्या लेते है lowest power so अगर हम इसी के difference से देखे तो आपकी highest power कितनी है यहाँ पर a की power 1 and यहाँ पर कितनी है b की power 1 that means आपकी value हो जाएगी a b अगर हम 1 की multiply करते तो 1 तो obviously किसी में भी 1 की multiply करो तो वही value आती है so यहाँ पर a की power 1 b की power 1 that means a b so इस question का जो lcm value होगी वो a b होगी और इसी question की hcf value 1 होगी means अगर आपको 2 prime number दे दिये और पूछा जाए कि उनका आपको hcf calculate करना है तो obviously 1 होगा but अगर आपको lcm calculate करना है तो वो दोनो number होग का product होगा right so इस तरह किसे आपको question number 4 and 5 यहाँ completely solve हो जाता है now guys question number 6 solve कर लेते है now friends question number 6 आपको दिया है if the product of 2 prime number is 1050 and their hcf is 20 then find the lcm so starting में ही आपने video में readout किया था कि जो दो number है उनका lcm और hcf को जो product होता है वो उन दोनों जो number है two numbers product के equal होता है that means lcm and hcf of two numbers equal होता है वो जो दो number होते है उनके product के ठीक है so वो जो आपके number है उनका product आपको कितना दिया है 1050 दिया है hcf आपको 25 दिया है lcm calculate करना है so lcm equals to आ जाएगा 1050 upon 25 so 25 4 जो कितना होता है 100 होता है यहता कितना 50 and 25 2 जो 50 that means lcm आपका आ जाता है यहां से 42 and this is your answer right so है नो so easy so guys समझा गया तो वीडियो लाइक कर दीजे और कमेंट कर दीजे यह समझा गया and question number 7 what is composite number उसकी definition मैंने आपको firstly स्टार्टिंग में ही बता दी थी अपना सब्सक्राइब कर लीजेगा next video में question number 8 हम लोग solve करेंगे okay so मिलते हैं next video में bye bye take care